हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Knowledge provider में। दोस्तों आज हम लोग history के तीसरे पेपर में तीसरे पेपर की बात कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो है तीसरा सेट है हमारा, ठीक है। और हम ये है ना पूरे बुक के रेफरेंस में, ठीक है, एक किसी एक चीज़ के नहीं, ती, पूरे तीस पूरे बुक के रेफरेंस में जो है क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट लगता है उसे हम छांटते हैं, ठीक है, और वो फिर से डालते हैं। तो अगर इस तरह से पसंद है तो कमेंट करिए, लाइक कीजिए वीडियो, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों चलिए टाइम वेस्ट ना करते शुरू करते हैं हम लोग। चलिए पहला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल विशाल स्नानागार कहाँ के अवशेष कहाँ प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन है हड़प्पा, बी मोहनजोदड़ो, सी कालीबंगा और डी लोथल। तो हमारा आंसर सही क्या हो जाएगा, मोहनजोदड़ो में जो है विशाल स्नानागार का अवशेष प्राप्त हुआ है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर दो, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? ए सिंधु, बी सभ्यता ब्यास, बी सी भंगवा, डी रावी, ठीक है। तो लोथल जो है ये जो है सिंधु नदी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, सिंधु नदी। दोस्तों यहाँ पर जो है ना सी दे रहा है भंगवा नदी, लेकिन लोथल जो है सिंधु नदी का जो है अच्छा बंदरगाह था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका का लेखक कौन है? तो प्रसिद्ध लेखक इंडिका का जो है लेखक थे वो मेगास्थनीज थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? Option A Itsing, B Fahien, C Hiuen Tsang और डी इनमें से कोई नहीं। तो फाहियान आए थे, ठीक है। और ये जो है कब आए थे? तो याद रखिएगा दोस्तों 315 ईस्वी पूर्व में आए थे, ठीक है। कभी कभी समय ही पूछ देता है सीधे, तो याद रखिए 315। और किसके शासनकाल में आए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पुराणों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए सोलह, बी अठारह, सी उन्नीस, डी बीस। तो पुराणों की संख्या जो है अठारह होती है। चलिए छः नंबर क्वेश्चन देखते हैं, श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए? ए महात्मा गांधी किए थे, बी विवेकानंद ये भी दिए थे विचार, सी बाल गंगाधर तिलक इन्होंने तो एक बुक ही लिखी थी, और डी इनमें से सभी। तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में कौन में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? तो ऑप्शन ए अहिंसा, बी ब्रह्मचर्य, सी सत्य और डी अपरिग्रह। तो यहाँ जो है अपरि अपरिग्रह, तो यहाँ ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा, ब्रह्मचर्य जोड़ा था, ठीक है, जिससे पंच हो गया था। और अपरिग्रह जो है ना अनटचेबिलिटी होता है इसका इंग्लिश, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अकबर ने टोडरमल को दीवाने अशरफ कब नियुक्त किया था? ठीक है, तो ऑप्शन ए है पंद्रह सौ बेरासी, बी है पंद्रह सौ तिरासी, सी पंद्रह सौ चौरासी और डी पंद्रह सौ पचासी। तो अपना सही आंसर जो है पंद्रह सौ बेरासी हो जाएगा। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, फतेहपुर सीकरी को किस को राजधानी किसने बनाया? तो A Babur, B Akbar, C Jahangir और डी शाहजहां ने। तो फतेहपुर सीकरी जो है इन्होंने ही बनाया था, ठीक है। चलिए पानीपत का युद्ध भी इन्होंने ही किया था। चलिए दस नंबर क्वेश्चन देखिए, अकबर ने दीन इलाही धर्म कब शुरू किया? तो दीन ए इलाही, चलिए दीन इलाही ए पंद्रह सौ बासठ, बी पंद्रह सौ चौंसठ, सी पंद्रह सौ उनासी और डी पंद्रह सौ इक्यासी। दोस्तों यहाँ पर जो है ना पंद्रह सौ इक्यासी मार सकते हैं, वैसे पंद्रह सौ बेरासी में शुरू किया था इन्होंने, ठीक है, पंद्रह सौ बेरासी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निजामुद्दीन औलिया किस सूफी संत सूफी सिलसिले से संबंधित हैं? ए चिश्ती, बी सु, सुहरावर्दी, सी कादरी और डी इनमें से कोई नहीं। तो चिश्ती परंपरा के थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इबन इबन बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण लिखा है। ए अरबी में, बी फारसी में, सी उर्दू में और डी अंग्रेजी में। तो इन्होंने जो है अपनी भाषा जो है उर्दू माफ़ कीजिए फारसी में लिखा है, ठीक है। इबन ततुता तो, बतूता ने जो है अपनी यात्रा, अजीब अजीब नाम होते यार, इबन बतूता अपनी यात्रा का विवरण फारसी में लिखे। तेरह, दामिन ई कोह, ठीक है, क्या था? ए भू भूभाग, बी उपाधि, सी तलवार, डी इनमें से कोई नहीं। तो इबन ई कोह जो है भूभाग से संबंधित होगा, ठीक है। चलिए कर्नवालिस कोड कब बना? तो ये तो सत्रह सौ तिरानवे में बना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महा बिहार में जगदीशपुर में क्रांति का नेतृत्व किसने किया? A Lakshmibai, B Tatya Tope, C Mangal Pandey और डी कुंवर सिंह। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? यहीं के थे वीर कुंवर सिंह, ठीक है, और ये जमींदार थे। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, महलवाड़ी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया? महलवाड़ी, ठीक है, महलवाड़ी जो है, अरे A Martin Bird, D Read, C Munro, D Buchanan. Martin Bird तो नहीं होगा, ये जो है डी महलवाड़ी ही जो थे इन्होंने ही लागू, इन्होंने ही दिया था ये सिद्धांत, ठीक है, डी महलवाड़ी। चलिए <clears throat> यहाँ पे कोई नहीं, चलिए कोई नहीं होगा आंसर, डी महलवाड़ी आंसर होगा। दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ था? तो दक्कन दंगा आयोग ए अठारह सौ पचहत्तर, बी अठारह सौ अस्सी, सी अठारह सौ पचासी और डी अठारह सौ नब्बे। तो दक्कन दंगा आयोग अठारह सौ पचहत्तर।
चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? पीर अली, ठीक है, वीर कुंवर सिंह भी थे। चलिए दोनों आंसर होगा। उसके बाद है, जब ये दोनों रहे तो पीर अली मारिएगा। चलिए, और नहीं तो कुंवर सिंह भी हो सकता है। चलिए, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म किस स्थान पर हुआ था? ए झांसी, बी काशी और सी कानपुर और डी कल्पा। तो बनारस में हुआ था रानी लक्ष्मीबाई का जन्म। चलिए, द ग्रेट रिवोल्ट पुस्तक किसने लिखी? A Pattabhi Sitaramayya, B Ashok Mehta, C James Outram और डी रॉबर्ट। तो ए हो जाएगा पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है। चलिए, भारत की राजधानी कलकत्ता से, कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई 1911 में। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया? ए 1515, बी 1512, सी 1510 और डी 1509। तो यहाँ पे सही आंसर 1510 हो जाएगा। चलिए, सात नगर, सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? A Calcutta, B Bombay, C कल शिमला और डी बंगलोर। तो इनमें सही आंसर क्या हो जाएगा? बम्बई, ठीक है। चलिए, सात द्वीपों का शहर बम्बई, याद रख कर लीजिए इसको, ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट है, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ? स-, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, ये तो सभी जानते होंगे। चलिए, और याद रखिएगा लाल बहादुर शास्त्री का जन्म भी 2 अक्टूबर को ही हुआ था, ठीक है। चलिए, चंपारण सत्याग्रह का संबंध किस राज्य से है? A Bihar, B Uttar Pradesh, C Gujarat और डी महाराष्ट्र। तो चंपारण जिला है, ये बिहार में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम-, असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? ये 1916, बी, आ, 1920, सी 1930 और डी 1942। तो असहयोग आंदोलन है प-, 1920 में। उसके बाद जो है, आ, बंगाल विभाजन, बंगाल के विभाजन की घोषणा ए 1904, बी प-, 1905, सी 1906, डी 1911। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अ, पाकिस्तान शब्द किसने दिया? A Liaquat Ali, B A Jinnah, B Liaquat Ali, C Chaudhry Rahmat Ali, D Iqbal. तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ए जिन्ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? A doctor Rajendra Prasad, B Jawaharlal Nehru, C Bhimrao Ambedkar, D Sardar Patel. तो संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर, ठीक है, ये अस्थाई थे, अस्थाई और अस्थायी सदस्य जो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, अस्थायी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? तो मोहम्मद अली जिन्ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मगध की राजधानी कहाँ थी? ए च, A Champa, B Kaushambi, C Pataliputra और डी उज्जैन। तो मगध की जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र थी। अर्थशास्त्र के लेखक को ए म, A Manu, B Valmiki, C Vedvyas और डी कौटिल्य। तो अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? कौटिल्य। कौटिल्य को जो है विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, याद रखिएगा। कौटिल्य विष्णुगुप्त दे दे तो कंफ्यूज मत करिएगा, कौटिल्य का जो नाम था वही विष्णुगुप्त भी था, ये चाणक्य भी इनको कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है? ए दसवां, बी बारहवां, सी तेरहवां और डी सोलहवां। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना सही? तेरहवां। ठीक है, इसमें जो है कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है। देखिए थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? A Banabhatta, B Kalidas, C Harisena, D Tulsidas. जो तो प्रयाग प्रशस्ति हरिसेन के द्वारा किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में होता है? A Ajatashatru, B Kalashoka, C Ashoka और डी कनिष्क। ठीक है, तो प्रथम जो है अजातशत्रु में हुआ था, दूसरा कालाशोक में और तीसरा अशोक में। चलिए नेक्स्ट देखिए, स्तूप की सम, स्तूप का संबंध किस धर्म से है? ए हिंदू, बी बौद्ध, सी शैव, डी जैन धर्म। तो यहाँ स्तूप जो है बौद्ध धर्म में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए अक, अकबर का वित्त मंत्री कौन था? A Birbal, B Mansingh, C Todarmal और डी अब्दुल फजल। तो टोडरमल जो थे अकबर के वित्त मंत्री थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? A Qutubuddin Aibak, B Iltutmish, C Razia Sultan, D Jalaluddin Khilji. तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था और ख़त्म किसने किया था? पूरा निर्माण कुतुब मीनार का निर्माण जो है पूरा किया था इल्तुतमिश ने, लेकिन शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। चलिए, जजिया कर किससे लिया जाता था? तो जजिया कर, जजिया कर जो है, ठीक है, इसके बारे में आप लोग एक बार चेक करिएगा। ठीक है, वैसे इसका आंसर जो है सैनिकों से होना चाहिए। ठीक है, इसको चेक करिएगा, सैनिकों से होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? तो 1526 में भी मैंने बताया कि इसके बाबर के बाबर लड़े थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी किस राज्य से संबंधित है? तो हम्पी विजयनगर से संबंधित है। ठीक है, और अभी हम्पी कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? A Hampi, B Chidambaram, C Belur और डी श्रीरंगम। फिर से वही आंसर हम्पी। हम्पी कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में। याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन के इसमें शामिल कर लीजिए।
बी शैव लिंगायत आंदोलन के जनक कौन थे? A Kabir, B Guru Nanak, C Basavanna और डी केरायल। तो वीर शैव क्या है, वीर शैव लिंगायत के जनक कौन थे? तो इसका आंसर जो है आपका, एक मिनट, इसका आंसर वीर सेवायत आंदोलन के जनक कौन थे? तो वीर सेवा देख लीजिए, इसको चेक करिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत के भक्ति आंदोलन का आरंभ रामानंद किए थे। पैंतालीस बीजक में किस, वैसे इसका वीर सेवा, वीर शैव आंदोलन का जो जनक थे गुरु नानक होना चाहिए, ठीक है, देखिएगा इसको एक बार। चलिए पैंतालीस है, बीजक में किस संत के का उपदेश संग्रहित है? तो बीजक में जो संग्रहित है A Kabir, B Guru Nanak, C Chaitanya, D Ramanand. तो बीजक में जो है अब अपना आ, क्या कहते हैं, गुरु नानक का जो है उपदेश संग्रहित है। चलिए छियालीस है, पोलो मार्क, मार्को पोलो किस देश का निवासी था? तो मार्को पोलो जर्मनी का निवासी था। सैंतालीस है, किताब उल हिंद की भाषा, हिंद की रचना किस भाषा में हुई? तो किताब उल हिंद ना, किताब उल हिंद की जो रचना है वो अपने अरबी भाषा में था, ठीक है। बाद में इसको फारसी, हिंदी वगैरह वगैरह में ट्रांसलेट किया गया, लेकिन मूल भाषा जो था अरबी था। चलिए टेवनियर नियरर किसके शासनकाल में भारत आया था? तो टेवनियरर जो है वो आया था क्या कहते हैं, अकबर के शासनकाल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। उसके बाद है, किसको बंगाल और बिहार का स्थायी बंदोबस्त का श्रेय दिया जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को दिया जाता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, ठीक है। अपने जो व्हाट्सएप ग्रुप हो या दोस्त हो या उस फेसबुक पेज पर जो है इसको शेयर कीजिए, ठीक है। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब, अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट डे क्वेश्चन के नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Thank you.